सुप्रभात बच्चों, आज हम लोग सब्द अभ्याश किताब पेज नमबर एट में छित्र देखकर व्यंजन लिखो, इसे हम लोग करेंगे तो देखिए छित्र है कबूतर, मुझे कबूतर लिखा हुआ भी है, तो ये छित्र में कबूतर है तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कबूतर, केवल व्यंजन को लिखना है, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे कबूतर, फिर दूसरा ये है, क्या चित्र में है करगूतर, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे कबूतर, फिर ये गमला है, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कबूतर, ये घर है, घर का चित्र है, तो हम लोग यहां लिखेंगे घर, अंगा, अंगा से तो कुछ होता नहीं है, यहां अंगा लिखा है, केवल, तो हम लोग यहां पे लिखेंगे अंगा, फिर चा, चम्म, च, लिखेंगे यहां पे, नसी तरह नीचे में है, छाता का चित्र, यहां लि जहाज, जहाज का चित्र है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे जो, यहाँ पे जन्डा है, तो हम लोग लिखेंगे जो, यहाँ, इसे आप लोग भी करोगे, सब्द अभ्यास किताब में, पेज नमबर 8 में, और यह जो 9 पेज नमबर है, इसे आप होम वक में करोगे, पेजिए, आप लिखेंगे, जाट ए सकाऊनों, अवान जो भी लिखेंगे, दो उन्मबर है, और दो हम ए वक में करोगे, तो हम भी नमबर है, यहाँ दो किताब में, अचिको नमबर है, प्याँ प् siinä चो करोगे, जो भी खाले खाले हैं, इसे दो में